हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल ऑप्शन स्टडी पर स्वागत है। और आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आपसे पूछे जाएंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट 20 प्रश्न जो हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा ताकि आपको एग्जाम में आए तो इस तरह के प्रश्न आप जल्दी से बना दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहला प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा क्या करा, तो प्रश्न नंबर एक हमारा है, यहाँ पर देखिए, संविधान सभा में राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया गया था? संविधान सभा में राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया गया था? तो फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान सभा में राष्ट्रीय गान को स्वीकार किया गया था। क्लियर है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है आपका, यहाँ पर देखिए, बुल एवं बियर शब्द संबंधित है। बुल एवं बुल एवं बियर शब्द संबंधित है किससे? यहाँ पर ऑप्शन आप ही आपको दिया गया है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स बुल एवं बियर संबंधित है यहाँ पर शेयर बाजार से। बुल एवं बियर शेयर बाजार से संबंधित है। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन आपका है, देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जिनेवा में। ऑप्शन नंबर डी, जिनेवा में विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर आपका है, चंद्रमा के पिछले भाग की फोटो ली थी, यानी चंद्रमा के पिछले भाग की फोटो ली थी। यहाँ पर आपका चारों यहाँ पर दिया गया था, विमान दिया गया है, कौन सा लिया है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स आप जानते होंगे कि यहाँ पर लूना तृतीय ने चंद्रमा के पिछले भाग की फोटो लिया था, लूना तृतीय ने। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपका है कि दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स दक्षिण की गंगा कहा जाता है कावेरी नदी को, जो आपका ऑप्शन नंबर डी में है, कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा कही जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः आपका है। क्वेश्चन नंबर छः, अरब सागर की रानी कहा जाता है। अरब सागर की रानी कहा जाता है किसको? अरब सागर की रानी कहा जाता है कोचिन को, जो आपका ऑप्शन बी सही है। कोचिन को अरब सागर की रानी कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सात है, खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है फ्रेंड्स? तो आपका आंसर हो जाएगा अवसादी चट्टान में खनिज तेल निकलते हैं और कोयला भी अवसादी चट्टान से ही प्राप्त होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ आपका है, देखिए यहाँ पर, विश्व में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश है। विश्व में सबसे ज़्यादा केलों का उत्पादन करने वाला देश कौन है फ्रेंड्स? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नेपाल।
नेपाल विश्व में सबसे ज़्यादा केले का उत्पादन करने वाला देश है। आप जानते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग कुछ का आंसर ऑप्शन नंबर ए भी होगा, लेकिन ये ऑप्शन नंबर बिल्कुल गलत है। ऑप्शन ए सही है, बी सही है और ऑप्शन ए गलत है। यहाँ पर आपका नेपाल हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग नौ को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ आपका यहाँ पर, कर्क रेखा, कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? यानी कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जानते होंगे, इसका बहुत सारे ट्रिक्स भी इंटरनेट पर मिल जाएगा। तो कर्क रेखा यहाँ पर कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। बाकी यहाँ से गुजरात से होकर गुजरती है, त्रिपुरा से होकर गुजरती है, पश्चिम बंगाल से होकर गुजरती है, लेकिन यहाँ उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग दस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस आपका है, यहाँ पे देखिए, अकबरनामा की रचना किसने की थी? अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो अकबरनामा की रचना की थी अबुल फजल ने। अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की थी, अबुल फजल ने, जो आपका right answer option number B हो जाएगा। ठीक है, अकबरनामा की रचना कौन की थी? अबुल फजल ने। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका है यहाँ पर, पृथ्वी से तारों की दूरी को मापने की इकाई है। पृथ्वी से तारों की दूरी को मापने की इकाई क्या है? तो इसको दूरी को, पृथ्वी से तारों की दूरी को मापते हैं हम लोग किससे? प्रकाश वर्ष से नापते हैं। प्रकाश वर्ष में नापते हैं पृथ्वी के और तारों के बीच की दूरी को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग बारह को देखते हैं। बारह क्या कर रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर बारह आपका है यहाँ पर। देखिए सोमनाथ मंदिर को किस आक्रमणकारी ने लूटा था? यानी किस आक्रमणकारी ने लूटा था सोमनाथ मंदिर को? यहाँ पर फ्रेंड्स, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को लूटा था, जो ऑप्शन नंबर बी में है, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। इस क्वेश्चन नंबर तेरह आपका है, महावीर किस भाषा में उपदेश दिए थे? महावीर किस भाषा में उपदेश दिए थे? तो महावीर उपदेश दिए थे प्राकृत भाषा में। महावीर किस भाषा में उपदेश दिए थे? प्राकृत भाषा में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्राकृत भाषा में। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह है, कनिष्क की राजधानी थी, कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर में। कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? पुरुषपुर में, जो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका है यहाँ पर देखिए, भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? भारत का सबसे लंबा राजमार्ग फ्रेंड्स कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है N H seven. N H seven जो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। एन एच सेवन भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका देखिए यहाँ पर, केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। केसर का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है option number A Jammu Kashmir में। जम्मू कश्मीर में केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका है यहाँ पर देखिए, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? ये फ्रेंड्स आपको वी वी आई प्रश्न है, समझिए सभी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा, वी वी आई प्रश्न है। तो सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नर्मदा नदी पर। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर है, ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग अठारह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह यहाँ पर है आपका, जल महल कहाँ में स्थित है? जल महल कहाँ में स्थित है? आपको यहाँ से बताना है कि जल महल कहाँ में स्थित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपका जल महल स्थित है जयपुर में। आप इसको भी याद रख सकते हैं, जैसे जयपुर जैसे जल, यानी जल महल जयपुर में है। तो आप इसको याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखिए। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका है, भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन है? भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन है? तो भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला जो है वो अरावली पर्वतमाला है। Option number C right answer हो जाएगा। अरावली पर्वतमाला भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला में गिनी जाती है, यानी भारत की सबसे पुरानी पर्वतमाला पूछेगा आपसे तो अरावली पर्वतमाला आपको मारना है आंसर में। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस आपका है, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति कौन थे? निर्विरोध चुने वाले जाने वाले राष्ट्रपति कौन थे फ्रेंड्स? तो आपका यहाँ पर जानते होंगे आप ऑप्शन में, यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा option number D Neelam Sanjeev Sanjiva Reddy. Neelam Sanjiva Reddy थे जो निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, नीलम संजीवा रेड्डी निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप आगे भी जो वीडियो आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहेगा। जय हिंद, जय भारत।